तो यह विल्कम पैका मैं सुमीर भूशन पे इंटर्वेशन इंट फाउंडर पैजिनेंट दोक्टर भूशन्स रिसर्च लैब और राश्ट्रिय और अंतर राश्ट्रिय योग अध्यक्ष अजूश इंटरनेशनल मेडिकल अस्सेशन बहुत अस्वागत आप सबका आज बताऊंगा जब आप उनके साथ कनेक्ट होगे डेप्रेशन से बाहर निकलने का रास्ता खोज लिया समझ लीजिए क्या करना है आपको सबसे पहले तो शेयर करना इस वीडियो को बहुत से लोग है हजारों लखों की तादाद में हैं जिनको ये तकलीफ कईयों को शुरू लेकिन अपनी विल्पावर और डिटर्मिनेशन की वज़ा से वो उससे पार पा गया आज आपको भी मैं दो फार्मूले दूँगा बड़े जबरदस्त बहुत जबरदस्त तरीके बताऊंगा और चार पांच छुड़ चीज़े बताऊंगा जिससे आप जब भी कनेक्ट ह रहेंगे कि दिमाग के अंदर पॉजिटिविटी आनी शिरू हो गई ये कमाल की चीज़ बताऊंगा आपको पहली चीज़ बताता हूं सबसे पहले डिसाइड कर लीजिए कि मुझे से बाहर निकलना है आप कहेंगे बड़ा मुश्किल होता है जब ऐसा हम डिप्रेशन की स है, Yes, you are right, मुझे इससे बाहर निकलना है, क्या करना है, अमारी जो पांच elements है, वाजू तत्त्व है, जल तत्व है, अगनी तत्व है, अकाश तत्व है और प्रिथवी तत्व है, ये पांच ऐसे तत्व हैं, जिन से हम जुड़ना भोल ले हैं, दूर होते जा रहे हैं, जब हम सुबह नहाते हैं ना मूड बड़ा अच्छा हो जाता है उस टाइम पे ना अच्छा रिलेक्स फील करते हैं हम इसके अंदर आप एक चीज कर लिए यह पहला फॉरकुला अभी बता देता हूं आपको क्या करना है दालचीनी देखिए दालचीनी कौन सी लेनी है ध्या कुछ हाल है कुछ नहीं है ठीक है पांच ग्राम दालचीनी का पाउडर और 10 लिटर पानी एक बाल्टी में लेके राप को भिगो के रख दीजिए और सुबह उसी पानी से उस परसन को नहाने के लिए बोलिए जिनको डिप्रेशन की तक्रीफ है तो क्या होगा जब वो नह पानी ठीक है आप जल तत्तव से जूड़गे दूसरा पृत्वी तत्तव मतलब हमें जमीन के साथ जूड़ए क्या करना है देखिए जमीन से यह निकली है ठीक है डाल चीनी भी निकली है क्या कीजिए अपने खाने में दाल चीनी को शुमार कीजिए आप रोटी खाते हैं प्रॉंठे खाते हैं जो भी खाते हैं उसके अंदर morning breakfast में at least इसका powder जो है थोड़ी सी मात्रा में डाले ताकि उसमें से खुश्बू आनी शुरू हो जाएगी तो दिमाग की वो शरंक्लाई activate होनी शुरू हो जाएगी जहां से ये positive effects आनी शुरू हो जाएगे और पहले दो-त जित्वी से जुड़ने का मतलब है नंगे पैर आप पार्क में चलिए नंगे पैर मिट्टी में चलिए आप ठीक है और कभी दिल करें तो gardening कर लीजिए गमले हैं तो गमले में जाके थोड़ी बहुत खोदाई वगरा कर ली इस तरीके से छोट-छोटे काम कीजिए और तीस धूप सेकने से क्या कुछ नहीं होता है अगर इसके ओपर बात करो ना आदा हंटा लग जाएगा समझ लीजिए धूप सेकनी है और मालिश कीजिए साथ में blood circulation बड़ेगा blood flow बड़ेगा और आप मैसूस करेंगे कि positive विचाराने शुरू हो जाएगे धूप अपने आप में टाइम पे और मॉर्निंग में जाकर ठंडी हवा का अनंद लीजिए खूब ठंडी oxygen अंदर बढ़िए भरपूर कीजिए अलोम विलोम कीजिए नहीं कर सकते कोई बात नहीं खाली deep breath बस खाली लंबी लंबी गहरी सांसे लेनी शुरू कर दीजिए ऐसा कमाल होगा कि जो उस तत्तव जो है आप जब सुबह उठते हैं ना तो चडिया चाह चाहा रही होती है तो बड़ा अच्छा कभी ध्यान देना हम लोग अकसर ध्यान नहीं देते हम तो बस समझ लेते हों कि हाँ ठीक है चाह चाह रही है लेकिन आप ध्यान से सुनेंगे बड़ा मज़ा आएगा तो यह जो music है ना यह भी आकाश्तत्तव का एक रूप है तो दिन भर में आप अपने जो music सुनना है ना instrumental music सुनिए classical instrumental music इतना जबर्दस्ट इफेक्ट है उसका यह पिना कमाल का है जब आप सुनेंगे अगर आपने आदा गंटा गंटा डेद़ गंटा में सुन लिया ना य दिमाग क्या बात है पॉजिटिव विचाराने शुरू हो जाएंगे बरना शुरू हो जाएगा दिमाग पॉजिटिव विचारों से और आपकी विल पावर डिटर्मिनेशन यहां से यहां तक पहुंच जाएगी यह वो कमाल करेगी अब मैं आता हूँ फार्मूले पर क्यों बहुत जबर्दस्त है बहुत जबर्दस्त बढ़िया एक दम और अगर आपको बजार में मिल जाता है 100 परसेंट नैच्रल एसेंशल ऑयल ब्रह्मी का एक एक ड्रॉप दोनों नासिकाओं में डालना है बड़ा कमाल का है और आपको सोते समय ऐसा कर लिजिए एक दम कमाल हो बहुत किसी को serious conditions है को depression के किसी ऐसी stage पर है बल्कुर की सायता लेनी चाहिए अकसर का जाता है कि anti-depressant tablets या कोई ऐसी tablets जो खाली नीद लाने का काम करते हैं तो उनको avoid करना चाहिए until unless की conditions बहुत खराब ना हो लेकिन यह वो चीज़े हैं जिनको आसानी से साथ में किया जा सक बहुत जबरदस्त हैं और जिनकी initial stage है या कोई मतलब किसी भी stage पर हैं इसको करने में कोई हर्ज नहीं है चीक है और कोशिश किजिएगा इस video को share जरूर कर दीजेगा हजारों लाखों लोग हैं जो हर रोज इस तकलीफ के दौर से गुजर रहे हैं सब की मदद हो जाएगी बहुत बहुत शुक्रिया इस video को देखने के लिए और share करने के लिए thank you very much God bless